तो आज मैं लाया हूं मोटोरोला मोटो और Realme Narzo के दो बेहतरीन 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास मोटोरोला moto G54 5G और दूसरा Realme Narzo 60 5G। तो आज हम करेंगे इन दोनों स्मार्टफोन की unboxing और comparison एक साथ। साथ ही इन दोनों स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन आपको बताऊंगा, जिससे आपको एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल प्राइस से शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो moto G54 आपको अभी करंट प्राइस जो इसका चल रहा है वो है तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए eight G B one twenty eight G B variant के। ये आप फ्लिपकार्ट से परचेज कर सकते हैं। वहीं पर Realme Narzo 60 5G smartphone को आप Amazon से परचेज कर सकते हैं। सोलह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए इसकी प्राइस हो रखी है, लेकिन Amazon आपको एक हजार रुपए का कूपन देगा, जिससे आपको ये पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। दोनों स्मार्टफोन की बॉक्स पैकिंग आप देख सकते हैं, कुछ डिटेल्स यहाँ पर मेंशन की गई है। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए यहाँ पर आती रहती हैं। तो शुरुआत हम करते हैं moto G54 5G से। तो शुरू सबसे ऊपर स्मार्टफोन रखा हुआ है और इस पर कवर भी पहले से लगा के दे रखा है दोस्तों। तो ये सिलिकॉन का फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस काफी अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है। सौ डेढ़ सौ रुपए का कवर आपको मिल जाता है इसमें फ्री में। और इसके बाद अंदर देखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ documents, quick start guide, user manual, phone को चार्ज करने के लिए एक बड़ा ब्लैक कलर का चार्जर अडेप्टर दिया गया है जो है 33 वॉट का। फोन सपोर्ट करेगा 30 वॉट को। यूएसबी केबल आपको मिलेगी ब्लैक कलर की, जो है type A to type C. Length और क्वालिटी केबल की सही मिल जाती है। और अब आते हैं narzo 60 की ओर। तो ये स्मार्टफोन में आपको सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स दिया गया है, फील द पावर इस पर लिखा हुआ है। इस बॉक्स के अंदर आपको कुछ डॉक्यूमेंट जैसे कि quick start guide, user manual, SIM ejector pin, phone को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर यहाँ भी मिल जाता है दोस्तों। काफी अच्छी क्वालिटी का है, काफी सॉफ्ट है। और इसके बाद स्मार्टफोन इसे तो साइड रख के अंदर देखते हैं। व्हाइट कलर का चार्जर अडेप्टर जो है 33 वॉट का सुपर बुक चार्जर। ये जो चार्जर है दोस्तों 33 वॉट के दोनों में आधे घंटे के अंदर 50% कर लेते हैं फोन को charge. Type A to type C USB cable आपको यहाँ पर दी गई है और केबल की लेंथ और क्वालिटी भी बढ़िया मिल जाती है। ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगी कि दोनों ही स्मार्टफोन काफी कंफर्टेबल हैं, साइज में इतने बड़े नहीं है, आप हाथ में काफी अच्छे से कैरी कर सकते हैं दोनों स्मार्टफोन को। प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड आपको मिलेगा रियलमी पर और दोनों ही आते हैं पंच होल डिस्प्ले के साथ। यहाँ पर दोनों की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था। Realme Narzo 60 अभी तक आप जाके ऑन हुआ तो काफी ज्यादा टाइम लिया इसने ऑन होने में, जबकि मोटो काफी फास्ट ऑन हो गया। तो सेंटर में पंच होल मिलती है आपको मोटो में और लेफ्ट साइड में मिलती है आपको रियलमी में। यह है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक। डिफरेंस है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड में, देख सकते हैं यहाँ पर फ्लैट बैक पैनल मिलता है आपको Realme Narzo 60 में, जबकि यहाँ पर थोड़ा सा कर्व भी दिया गया है, प्लास्टिक बॉडी दी गई है। इस पर फिंगरप्रिंट बहुत ज्यादा आएंगे दोस्तों, यहीं पर आप देख सकते हैं अभी से फिंगरप्रिंट काफी ज्यादा दिखने लग गए।
जबकि narzo 60 में तो आपको मिलती है लेदर फिनिशिंग। हल्के हल्के रिजेस फील हो रहे हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन पर स्क्रैचेस नहीं आते हैं और ग्रिप अच्छी बनी रहती है, लेकिन दोस्तों काफी जल्दी गंदे भी हो सकते हैं। अब दोनों स्मार्टफोन के कैमरा मॉड्यूल को देखें तो अलग अलग टाइप के देखने को मिलेंगे आपको। सबसे पहले हम moto G54 का कैमरा सेटअप आपको दिखाते हैं दोस्तों। लेंस में हल्का सा उभार आपको देखने को मिलेगा। डुअल कैमरा मिलते हैं जिसमें मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी दिया गया है दोस्तों विद एलईडी फ्लैश लाइट, यानी कि इसमें आपको कोई भी फालतू का कैमरा देखने को नहीं मिलेगा। जबकि narzo 60 में दूर से तो आपको लगेगा कि ट्रिपल कैमरा दिए गए हैं, इसमें भी मिलते हैं आपको मात्र दो ही कैमरा। मेन कैमरा तो 64 मेगापिक्सल का है प्लस यहाँ पर 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, जो कि एक यूजलेस कैमरा होता है दोस्तों। सारा का सारा काम जो है मेन कैमरा ही करता है। तो डीएसएलआर टाइप का एक बड़ा सा लेंस, हल्का सा उभार है लेंस में दोस्तों, और ऊपर की साइड एलईडी फ्लैश लाइट को फिट किया गया है। फ्रंट में तो दोनों ही स्मार्टफोन पंच होल के अंदर आपको दे रहे हैं 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। कॉर्नर दोनों के राउंडेड और यहाँ आते ही फ्लैट दिए गए हैं। राइट साइड में पावर ऑन की जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स। मोटो में आपको राइट साइड में पावर ऑन की पर फिंगरप्रिंट सेंसर अटैच मिल जाता है, जबकि narzo 60 आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देता है। ऊपर की साइड आपको सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए दोनों स्मार्टफोन में मिल जाएगा। डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट भी आपको moto G54 में मिल जाता है। लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे मिलती है और बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। स्मार्टफोन को पहले ही हमने बूट कर लिया था। अब यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन की जो ब्राइटनेस है इसे भी 100% कर लेते हैं ताकि डिस्प्ले और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए। ज्यादा ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले आपको narzo 60 की मिलेगी दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जो एज और बेजल्स हैं ऊपर और कॉर्नर से तो पतले पतले हैं, नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिलती है और मोटो में और भी ज्यादा दी गई है। इसके अलावा यहाँ पर आइकन आपको नजर आ रहे होंगे, स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन भी नजर आएंगे। मोटो जाना जाता है क्लीन यूआई के लिए और वही आपको यहाँ पर दिखेगा दोस्तों। फालतू प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन या ब्लोटवेयर एप्लीकेशन इस फोन में आपको नहीं मिलते हैं, जबकि narzo 60 में आपको कई सारी प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन दी गई है, इनको आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। टच दोनों का स्मूथ और फास्ट आपको मिल जाता है। यहाँ पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको moto G54 में, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको narzo 60 में मिलता है। और दोस्तों डिस्प्ले की बात की जाए तो 6.5 इंच की full H D plus I P S L C D के साथ आता है moto G54 और 6.43 इंच की full H D plus super AMOLED display के साथ आता है narzo 60 5G। इसीलिए कलर्स यहाँ पर आपको ज्यादा बेटर नजर आ रहे होंगे। दोनों का aspect ratio twenty two nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी मोटो में आपको 405 पीपीआई की और 409 पीपीआई की आपको नार्जो में मिलती है। narzo 60 आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन भी दे रहा है। मोटो क्या दे रहा है कहीं भी मेंशन नहीं किया है कंपनी ने। इसके अलावा स्क्रीन टू बॉडी रेशो 86% का मिलता है मोटो में और 90.80% का मिलता है आपको narzo 60 में। दोनों स्मार्टफोन के सेटिंग का इंटरफेस आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर काफी डिफरेंसेस हैं। ज्यादा बेटर सेटिंग का इंटरफेस आपको Realme Narzo 60 का लगेगा। अबाउट फोन सेक्शन सबसे पहले moto G54 का ओपन करते हैं तो यहाँ ज्यादा कोई इन्फॉर्मेशन आपको नजर नहीं आएगी। एंड्रॉइड 13 के साथ आता है ये स्मार्टफोन, जिसमें रैम, स्टोरेज, प्रोसेसर कुछ भी अबाउट फोन सेक्शन के अंदर मेंशन नहीं मिलता है। तो हम बताते हैं आपको 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें मिलेगा। मीडियाटेक डायमेंसिटी 7020 का चिपसेट जो बेस्ड है 6 nm के फैब्रिकेशन पर, और ग्राफिक IMG BXM के आपको इसमें मिलते हैं। एट जीबी रैम मिलती है L P D D R four X की, वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज, स्टोरेज आप वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप UFS 2.2 का दिया गया है। वहीं पर narzo 60 में आपको अबाउट फोन सेक्शन के अंदर काफी हद तक इंफॉर्मेशन मिल जाती है, जैसे कि Realme UI version 4.0, device name, storage यहाँ पर मेंशन है वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज, जिसमें से लगभग 22.9 जीबी तो स्टोरेज यूज हो चुका है, बाकी आपको फ्री मिल जाता है। यहाँ भी एक्सपेंडेबल मेमोरी आप बढ़ा सकते हैं वन टेराबाइट तक, कहने को तो टू टेराबाइट तक भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन टू टेराबाइट का मेमोरी कार्ड ही इतना महंगा आ जाएगा जितना इसका कीमत नहीं होगा। दोस्तों इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, जबकि मोटो में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी। एंड्रॉइड 13 के साथ ये स्मार्टफोन भी आता है, जिसमें आपको 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 का चिपसेट मिलता है। यहाँ 6020 है और यहाँ 7020 है, तो काफी अंतर है दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर पर। ये बेस्ड है सेवन एन एम के फैब्रिकेशन पर, माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक आपको मिलते हैं। एट जीबी रैम मिलती है L P D D R four X की, आप चाहो तो वर्चुअल रैम की सहायता से रैम को दुगना बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन दिया गया है और एक्सपेंड करने का ऑप्शन दिया गया, तो आजकल ये मजाक ही बन चुका है रैम का। अब एक छोटी सी नजर दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालेंगे तो रियर कैमरा तो हमने दोनों स्मार्टफोन के ओपन कर लिए हैं और अपनी अपनी खूबियों के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन के कैमरा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर्स हो चाहे क्लैरिटी हो, दोनों ही स्मार्टफोन में काफी अच्छी मिल जाती है, लेकिन पर्सनली मुझे ज्यादा बेटर कैमरा लग रहा है Realme Narzo 60 का। यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन आपको ultra wide angle camera Narzo 60 में नहीं मिलता है, जो कि आपको मोटो में मिल जाता है। तो जूम इन के साथ साथ जूम आउट भी कर सकते हैं, और ये देखिए ये फायदा होता है, ये इतना ही एरिया कैप्चर कर पाएगा, जबकि हमारा मोटो कितना और एरिया कैप्चर कर लिया अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा की सहायता से। बाकी पोर्ट्रेट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। फ्रंट सेल्फी कैमरा दोनों के बिल्कुल सेम सिक्सटीन मेगापिक्सल के हैं। सेल्फी कैमरा भी ज्यादा बेटर मुझे यहाँ पर narzo 60 का लग रहा है दोस्तों, क्योंकि यहाँ एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है तो उससे कलर्स थोड़ा बेटर दिखते हैं स्क्रीन में। हालांकि इसकी फोटो लेके हम किसी अदर फोन में भेजेंगे तो वहां क्लैरिटी अलग देखने को आपको मिलेगी। बाकी फ्रंट कैमरा में कोई जूम सपोर्ट आपको नहीं मिलता है। तो फ्रेंड्स ये थे मोटो और Realme Narzo के दो बेहतरीन 5G smartphone. दोनों ही स्मार्टफोन अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं। यहाँ पर बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। लुक डिजाइन वाइज तो मुझे यहाँ पर मोटोरोला से बेटर लग रहा है narzo 60, लेकिन फीचर्स और स्पीड के मामले में दोस्तों moto G54 winner है। दोस्तों हमने यूज भी किया है इस स्मार्टफोन का और इसकी स्पीड इससे बेटर निकली दोस्तों। प्रोसेसर आपको इसमें अच्छा मिल जाता है, बैटरी आपको ज़्यादा चाहिए तो इसमें आपको मिल रही है बैटरी ज़्यादा बेटर। बाकी दोस्तों अपनी अपनी पसंद होती है, आप कमेंट बॉक्स में बताइए इन दोनों स्मार्टफोन में से आपको कौन सा स्मार्टफोन बढ़िया लगा, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। और अगर आप यूज कर रहे हैं दोनों में से कोई सा भी स्मार्टफोन तो अच्छाइयां बुराइयां कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी कुछ ना कुछ मदद मिले। तो आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।